अस्सलामुअलैकुम students, welcome back to my YouTube channel Tartull education. Students, आज मैं 10th class computer की pairing scheme शेयर करने जा रही हूँ। pairing scheme के साथ आप लोगों का Paper Pattern भी कवर होने वाला है, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी पता चलने वाले हैं एंड चैप्टर्स के पेयर भी पता चलने वाले हैं। सो स्टूडेंट्स, आप लोगों ने स्टार्टिंग टू एंडिंग तक वीडियो को देखना है क्योंकि इसमें मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी बताने वाली हूँ। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास एम सी क्यूज़ आते हैं। एम सी क्यूज़ से रिलेटेड मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि चैप्टर्स के एम सी क्यूज़ इस तरह से पेपर में आते हैं कि चैप्टर 4 एंड 5 के पहले बताए होते हैं और चैप्टर 1 2 3 के लास्ट में बताए होते हैं। स्टूडेंट्स, पेपर में एम सी क्यूज़ इस पैटर्न से पूछे जाएंगे, लेकिन एम सी क्यूज़ इन चैप्टर्स में से ही आएंगे। तो हम चलते हैं हमारे सब्जेक्टिव की तरफ, जिसमें सेक्शन 1 मैं पहले डिस्कस करूंगी हमारे शॉर्ट क्वेश्चंस का सेक्शन। अब सेक्शन 1 में क्वेश्चन नंबर 2 मैं पहले डिस्कस करूंगी, जिसमें चैप्टर 1 एंड चैप्टर 2 का पेयर बन रहा है। चैप्टर 1 से 3 क्वेश्चंस आ रहे हैं एंड चैप्टर 2 से भी 3 क्वेश्चंस आ रहे हैं। देन मैं आप लोगों को लेके चलती हूँ क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3 में चैप्टर 3 एंड चैप्टर 4 का पेयर बन रहा है। चैप्टर 3 से 4 क्वेश्चंस आ रहे हैं एंड चैप्टर 4 से 2 क्वेश्चंस आ रहे हैं। देन मैं चलती हूँ क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 में चैप्टर 5 से क्वेश्चंस आएंगे, मींस के इसके साथ किसी और चैप्टर का पेयर नहीं बन रहा, तो इसी चैप्टर से 6 क्वेश्चन आने हैं। टोटल हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चंस में 6 क्वेश्चंस होते हैं, मींस के हर पार्ट में, और उनमें से हमें चार चार करने होते हैं और सबके जो कुल मिला के मार्क्स बनते हैं वो 24 बनते हैं। देन मैं आप लोगों को लेके चलती हूँ सेक्शन 2 मीन्स के लॉन्ग क्वेश्चंस के सेक्शन की तरफ, जिसमें क्वेश्चन नंबर 5 मैं पहले डिस्कस करूँगी। क्वेश्चन नंबर 5 में चैप्टर 1 से लॉन्ग क्वेश्चन आने वाला है। क्वेश्चन नंबर 6 में चैप्टर 2 से आएगा। देन हम क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 में चैप्टर 5 से लॉन्ग क्वेश्चन आएगा। स्टूडेंट्स, हमारे पास 3 टोटल लॉन्ग क्वेश्चंस होते हैं और उनमें से हमें 2 करने होते हैं और इनके जो कुल मार्क्स होते हैं वो 16 होते हैं। सो स्टूडेंट्स, मैंने 10th class computer की pairing scheme आप लोगों के साथ शेयर कर दी है। इससे आप लोगों का Paper Pattern भी कवर हो जाएगा एंड इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी पता चल चुके हैं।